Hello good morning everyone. तो आज इंडिया का मैच है हांगकांग से। इंडिया की तरफ से खेल ली है pv sindhu और हांगकांग की तरफ से खेल ली है Cheung Ngan Yi. तो दोनों की वर्ल्ड रैंक की बात करें तो pv sindhu जी का रैंक है सेवन और Cheung Ngan Yi का है thirty four. Head to head की बात करें कि आमने सामने दोनों पांच बार खेल चुके हैं और पांच में से पांचों बार pv sindhu जीती है और एक बार भी Cheung Ngan Yi जीती नहीं है। तो देखते हैं कि आज का मैच कौन जीतता है। तो दोनों प्लेयर ने नॉकिंग कर लिया है और रेडी है जस्ट मैच स्टार्ट होने के लिए। Hi hi everyone, hi Aditya, hi Pratima, hi Aaradhya, good morning good morning. तो यहाँ Cheung Ngan Yi सर्व करते हुए pv sindhu को। हेलो हेलो, देखते Cheung Ngan Yi कैसे सर्व करती है। और इन्होंने हाई सर्व किया है pv sindhu को और pv sindhu ने स्ट्रेट स्मैश मारा और आके नेट में रख दिया। फिर उनको एक और लिफ्ट मिला है और ये बहुत ही अच्छा जंप ओवरहेड स्मैश मारा है, वो भी स्ट्रेट। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छे फ्लो में थी Cheung Ngan Yi जब ये स्मैश मारी। तो एक पॉइंट यहाँ पीवी Sindhu Cheung Ngan Yi का बढ़ता हुआ हो गया है वन, pv sindhu का ज़ीरो। Cheung Ngan Yi फिर से हाई सर्व करते हुए pv sindhu को। pv sindhu ने स्ट्रेट ड्रॉप मार दिया है, Cheung Ngan Yi लिफ्ट किया है। और ये एक और attacking toss, Cheung Ngan Yi PV Sindhu को क्रॉस कोर्ट मारी थी और वही शटल आउट हो गया है। pv sindhu का यहाँ एक और पॉइंट पड़ता हुआ, pv sindhu का पॉइंट हो गया वन, Cheung Ngan Yi का हो गया वन। pv sindhu सर्व करते हुए Cheung Ngan Yi को। हाय विष्णुकांत, pv sindhu लिफ्ट करते हुए और ये बहुत ही अच्छा ड्रॉप मारी है और यहाँ रैली चल रही है और यहाँ लिफ्ट कर दिया Cheung Ngan Yi और बहुत ही अच्छा cross court smash PV Sindhu का और काफ़ी लंबी रैली चल रही है यहाँ। और ये बहुत ही अच्छा हाफ स्मैश, हाफ स्मैश बहुत ही अच्छा हमारा क्रॉस कोर्ट Cheung Ngan Yi. ये पहले से थोड़ा सा डिफरेंट खेल लिया Cheung Ngan Yi, काफ़ी गेम I think इनका इम्प्रूव हुआ है। थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है यहाँ pv sindhu के लिए मैच। वैसे अभी तो स्टार्ट हुआ है जस्ट, लेकिन पहले से थोड़ा सा जो इनका मैच है Cheung Ngan Yi का, क्योंकि मैं पहले भी इनका मैच देखा तो, तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट यहाँ दिख रहा है। काफ़ी हाफ स्मैश पहले नहीं मारती थी ये, तो अभी मारना चालू करी। और over head cross straight smash जैसे कि जो पहला पॉइंट ली थी वो भी काफ़ी अच्छा था।
और यहाँ अच्छा पावरफुल स्मैश pv sindhu के द्वारा। pv sindhu जानी जाती है अपने पावरफुल स्मैश के लिए और बहुत ही अच्छा पावरफुल स्मैश मारा है। सो, आप यहाँ लाइव देख सकते हो टीवी में सोनी सिक्स या सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री, या अगर मोबाइल में देखना चाहते हो तो जियो टीवी ऐप में देख सकते हो या Sony Liv app. Sony Liv app में देख रहे हो तो आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। तो यहाँ pv sindhu ने ड्रॉप मारा है, बहुत ही अच्छा लिफ्ट कर दिया है Cheung Ngan Yi ने और क्रॉस कोर्ट टॉस pv sindhu के द्वारा। और यहाँ क्रॉस कोर्ट ड्रॉप मारा है और उसको रख रही थी चेंग नांग यू और वो शटल बाहर साइड लाइन के बाहर हो गया। यहाँ एक और पॉइंट pv sindhu को मिलता हुआ। बहुत ही अच्छे दोनों प्लेयर खेल रहे हैं, काफ़ी लंबी लंबी रैली भी चल रही है। pv sindhu सर्व करते हुए Cheung Ngan Yi को लिफ्ट कर दिया है पीवी pv sindhu और यहाँ बहुत ही अच्छा ड्रॉप मारा है Cheung Ngan Yi, cross court convert करके cross court smash PV Sindhu. PV Sindhu ने क्रॉस कोर्ट कन्वर्ट किया, फिर चेंग यांग यू ने स्ट्रेट लिफ्ट करा और वहाँ से pv sindhu ने क्रॉस कोर्ट स्मैश बहुत ही ज़ोरदार मारा और वहाँ लेने में असमर्थ रही चेंग यांग यू. तो यहाँ इंडिया का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया फाइव, चेंग यांग यू का हो गया टू। हाँ, आदित्य कुमार ने बताया कि डीडी स्पोर्ट में भी आ रहा है तो आप वहाँ भी देख सकते हो। सो काफ़ी हड़बड़ी कर रही है यहाँ Cheung Ngan Yi I think. यहाँ एक और पॉइंट इंडिया को मिलता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया सिक्स, हांगकांग का हो गया टू। और फिर से यहाँ बहुत ही अच्छा क्रॉस कोर्ट कन्वर्ट खेले हैं, क्रॉस कोर्ट टॉस टॉस मारा है चेंग यांग यू ने। और ये pv sindhu नेट से पुश कर रही थी उनके बैक हैंड साइड और वहीं से उन्होंने स्मैश मार दिया चेंग नांग यू ने। और यहाँ एक और पॉइंट चेंग नांग यू को मिलता हुआ, तो उनका पॉइंट हो गया है थ्री, pv sindhu का पॉइंट हो गया है सिक्स। हाँ, मैच दिखाने में कॉपीराइट इश्यू आता है इसलिए हम ये नहीं दिखा सकते। आप टीवी में देख सकते हो, जैसे कि मैं बताया सोनी सिक्स या सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री या सोनी लिव ऐप में भी देख सकते हो या जियो टीवी ऐप में भी। तो यहाँ चेंग नांग यू सर्व करते हुए देखते कैसे सर्व करती है। हाई सर्व किया pv sindhu को और pv sindhu ने स्ट्रेट स्मैश मार के नेट में आके ट्रिपल किया और यहाँ बॉडी स्मैश मारा है फिर से एक और एक और लिफ्ट मिला pv sindhu को और बहुत ही अच्छा क्रॉस कोर्ट।
बहुत ही अच्छा क्रॉस को टॉ हाफ़ स्मैश मारा था Cheung Ngan Yi PV Sindhu को, और pv sindhu ने वहाँ रख दिया और Cheung Ngan Yi अफसल रही उसे वापस रिटर्न करने में, क्योंकि जब भी हम क्रॉस कोर्ट स्मैश या क्रॉस कोर्ट ड्रॉप मारते हैं तो हमें ज़्यादा दूरी थोड़ा सा तय करना पड़ता है, और वो स्मैश मारने के बाद थोड़ा सा अनकंफर्टेबल पोजीशन में थी। और यहाँ एक और पॉइंट इंडिया को मिलता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया सेवन, हांगकांग थ्री। यहाँ रैली काफ़ी लंबी चल रही है फिर से, और यहाँ Cheung Ngan Yi एक टॉस मारा है, हाई टॉस, और ये बहुत ही अच्छा pv sindhu ने ये बहुत ही अच्छा एक स्ट्रेटजी बना के ये रैली खेला था। और यहाँ एक और पॉइंट बढ़ता हुआ बैक हैंड साइड उनके पुश कर दिया था pv sindhu ने। तो डबल्स का मैच अब नहीं है, इंडिया बाहर हो गई है, नहीं तो क्वार्टर फाइनल से बाहर हो गई है इंडिया डबल्स में। यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का पॉइंट हो गया एट, Cheung Ngan Yi का हो गया थ्री। फिर से रैली कंटिन्यू, क्रॉस को ड्रॉप मारा है और उसे असफल रही है Cheung Ngan Yi रखने के लिए। यहाँ इंडिया का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, इंडिया का हो गया नाइन, Cheung Ngan Yi का हो गया थ्री। काफ़ी बढ़त बना ली है pv sindhu, छः पॉइंट की बढ़त हो गई है उनकी। तो यहाँ एक और पॉइंट pv sindhu का बढ़ता हुआ, और यहाँ एक सिली मिस्टेक हो गया pv sindhu के द्वारा। तो यहाँ पॉइंट Cheung Ngan Yi को बढ़ता हुआ फोर, इंडिया का टेन। तो आप देख सकते हो सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री या सोनी लिव ऐप में भी या जियो टीवी ऐप में भी देख सकते हो या डीडी स्पोर्ट्स में भी देख सकते हो। तो ये सब में आप देख सकते हो। Cheung Ngan Yi फिर से यहाँ हाई सर्व करते हुए pv sindhu को, अब pv sindhu ने स्ट्रेट ड्रॉप मारा था और यहाँ मिस्टेक हो गया उनसे, नेट पे ही शटल फंस गई। तो यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग को मिलता हुआ, हांगकांग का पॉइंट हो गया है फाइव, इंडिया का टेन। Cheung Ngan Yi फिर से हाई सर्व करते हुए pv sindhu को, और यहाँ स्ट्रेट ड्रॉप मारा है pv sindhu ने।
और यहाँ हाई टॉस मारा था Cheung Ngan Yi और वो आउट हो गया शटल। तो pv sindhu का पॉइंट हो गया इलेवन, Cheung Ngan Yi का हो गया फाइव। काफ़ी आराम से खेल रही है यहाँ pv sindhu, हम जैसे कि देख सकते हैं, और थोड़ा सा नर्वस फील कर रही है यहाँ हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर, और काफ़ी ज़्यादा उनसे एरर हुआ है इस मैच में हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर से। देखते हैं ये मैच किस मोड़ पे जाता है। तो आ, हर्ष काम्बली ने बताया कि सोनी स्टार स्पोर्ट टू में आ रहा है, तो आप उसमें देख सकते हो। हाय महेश। तो यहाँ बैडमिंटन कोच बताते हुए pv sindhu को, मनीष शानी सैनी ने बताया है कि DD sport and star sport two में भी आ रहा है। तो I think thank you Rupa. यहाँ सेकेंड uh, एक मिनट के ब्रेक के बाद स्टार्ट हो गया। बहुत ही अच्छा लिफ्ट किया pv sindhu ने और वो शटल बाहर हो गई बैक लॉबी के। तो यहाँ एक और पॉइंट बढ़ता हुआ हांगकांग का, हांगकांग का हो गया सिक्स, इंडिया का हो गया इलेवन। तो यहाँ धीरे धीरे मैच बढ़ते जा रहा है। देखते हैं कि ये मैच कौन जीतता है। काफ़ी चांसेस है यहाँ pv sindhu का मैच जीतने का। Cheung Ngan Yi pv sindhu को सर्व करते हुए पी और हाई सर्व कर दिया इन्होंने, और बहुत ही अच्छा क्रॉस कोर्ट रखा है pv sindhu ने, और बहुत ही अच्छा ओवरहेड क्रॉस कोर्ट ड्रॉप मारा है। बहुत ही ऊपर से लिया था शटल। तो यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया ट्वेल्व, हांगकांग का हो गया सिक्स। Thank you Bhavin. और ये क्रॉस कोर्ट टॉस मार दिया है pv sindhu ने, हाई क्रॉस कोर्ट टॉस, और वहाँ से क्रॉस कोर्ट ड्रॉप मार दिया Cheung Ngan Yi. और यहाँ एक और पॉइंट pv sindhu का, सॉरी हांगकांग का बढ़ता हुआ, उनका पॉइंट हो गया सिक्स, pv sindhu का हो गया ट्वेल्व। यहाँ Cheung Ngan Yi सर्व करते हुए हाई सर्व किया इन्होंने, और यहाँ जल्दी थोड़ा हड़बड़ी में लगा ये जब शॉट खेली थी, लिफ्ट करी थी और वो शटल आउट हो गया। तो यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ thirteen, Hong Kong seven. Hi hi everyone.
और यहाँ काफ़ी लंबी फिर से रैली चल रही है और ये बहुत ही अच्छा ओवरहेड ओवरहेड स्मैश मारा है डाउन द लाइन. जब भी ये मारी, अभी तक तीन बार मारी, उसमें से दो बार pv sindhu नहीं उठा पाई। बहुत ही पावरफुल स्मैश मारी थी। Thank you आशीष। यहाँ फिर से चेंग नांग यू सर्व करते हुए और ये लो सर्व किया है उन्होंने। और यहाँ pv sindhu के द्वारा स्ट्रेट स्मैश और फिर से उनको लिफ्ट मिल गया। और जो लिफ्ट किया है चेंग नांग यू, शटल बाहर हो गई है कोर्ट के। तो यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का हो गया फोर्टीन, हांगकांग का हो गया एट। तो यहाँ फिर से लो सर्व करते हुए pv sindhu और यहाँ ओवर हेड ड्रॉप मार दिया है बहुत ही अच्छे से। काफ़ी अच्छे फ्लो में दिख रही है यहाँ सिंधु, काफ़ी स्ट्रेंथ दिख रहा है उनके बॉडी में और काफ़ी बहुत ही अच्छा मूवमेंट भी कर रही है कोर्ट में। जिस प्रकार की इस बार pv sindhu जी का फिटनेस दिख रहा है, उनका गेम प्ले दिख रहा है, काफ़ी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बहुत बढ़िया लग रहा है। उनके बॉडी फ्लो से लगता है ना, जब आप प्लेयर को देखते हो कि काफ़ी फिट दिख रही है वो। तो यहाँ pv sindhu फिर सर्व करते हुए और काफ़ी नेट पे नेट खेले दोनों प्लेयर। लिफ्ट मिल गया है चेंग नांग यू को, बहुत ही अच्छा क्रॉस को ड्रॉप मारा है यहाँ, फास्ट क्रॉस को ड्रॉप मारा है और वो भी एकदम डीप। तो यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग का बढ़ता हुआ जस्ट लाइन पे गिरा है। तो इंडिया का पॉइंट हो गया है नाइन, हांगकांग का हो गया है आ, इंडिया का पॉइंट हो गया फिफ्टीन, हांगकांग का हो गया नाइन। यहाँ चैलेंज दिया था pv sindhu का, लेकिन वो चैलेंज अनसक्सेसफुल हो गया। तो आप आ, सोनी लिव का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो जियो सिम है आपके पास, तो जियो टीवी ऐप डाउनलोड करके वहाँ सोनी टेन वन या टेन टू पे देख सकते हो। टीवी पे सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री या सोनी सिक्स में आ रहा है। और यहाँ एक और लिफ्ट चेंग नांग यू का बाहर होता हुआ और इंडिया का एक और पॉइंट आता हुआ। इंडिया का पॉइंट हो गया सिक्सटीन, हांगकांग का हो गया नाइन। काफ़ी मिस्टेक हो रहा है यहाँ, हम जैसे कि देख सकते हो चेंग नांग यू का। यहाँ pv sindhu लो सब फिर से करते हुए और बहुत ही अच्छा क्रॉस कोर्ट कन्वर्ट किया है pv sindhu ने, काफ़ी नीचे से क्रॉस कोर्ट कन्वर्ट किया है जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया सेवनटीन, चेंग नांग यू का हो गया नाइन। और यहाँ pv sindhu का जंप स्मैश, लाइक थोड़ा सा जंप स्मैश था और क्रॉस कोर्ट स्मैश, तो काफ़ी अच्छा एक और डायरेक्टली पॉइंट मिलता हुआ इंडिया का। इंडिया का पॉइंट हो गया है एटीन, चेंग नांग यू का हो गया नाइन।
ओह, यहाँ एक और मिस्टेक चेंग नांग यू का, नेट में आके ब्रश कर रही थी लेकिन वो आ, उनसे पड़ा नहीं, मिस्टेक हो गया वहाँ। पूरा पॉइंट था यहाँ चेंग नांग यू का, लेकिन उनसे खुद से मिस्टेक हो गया। यहाँ एक और इंडिया का पॉइंट बढ़ता हुआ 19। अब यहाँ एक और रैली चल रही थी और चेंग नांग यू का एक और मिस्टेक, काफ़ी उनसे एरर हो रहे हैं इस मैच में चेंग नांग यू से। तो यहाँ एक और इंडिया का पॉइंट मिलता हुआ, बस एक पॉइंट चाहिए pv sindhu को ये मैच जीतने के लिए। और यहाँ पहला सेट जीत गई है pv sindhu 21-9 से। काफ़ी काफ़ी बढ़त बढ़ाई है पहले मैच में। तो पहला गेम 21-9 से pv sindhu जीत गई है। Thank you Rohan. दोनों के प्लेयर उन्हें स्ट्रेटजी बता रहे कि कैसे खेलना है, क्या है। कोच आते हैं बताते हैं कि आप कहाँ मिस्टेक कर रहे हो। तो दोनों की प्लेयर प्लेयर बता रहे हैं, दोनों के कोच बता रहे हैं। देखते हैं कि सेकंड सेट में कहाँ तक जाता है, चेंग यांग यू कैसा परफॉर्म करती है, क्योंकि pv sindhu काफ़ी अच्छे से पहला सेट जीत गई है 21-9 से। और थोड़ा सा एरर इस बार ज़्यादा हो रहा था हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर से। देखते हैं कि इस बार अपने एरर को कम आ, आ, एकदम आराम से रखती है कि नहीं, काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक नहीं करती है। और अगर काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक नहीं करती है तो काफ़ी क्लोज गेम हो सकता है। तो देखते हैं ये मैच में क्या होता है सेकंड सेट में। तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, तो सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री या सोनी सिक्स में आप देख सकते हो, या डीडी स्पोर्ट्स में अगर टीवी में देख रहे हो तो ये सब में देख सकते हो। अगर मोबाइल में देखना चाहते हो तो सोनी लिव ऐप या जियो टीवी ऐप में देख सकते हो। तो, तो आ, ये pv sindhu मैच जीत जाती है तो राउंड ऑफ 16 में आई थिंक वो पहुंच जाएगी। तो उसके बाद फिर कल आ, आज ही ड्रॉ आ जाएगा, आज आ जाना चाहिए ड्रॉ, फिर पता लग जाएगा कि राउंड ऑफ 16 में उसके बाद कैसा कैसा खेल रहे हैं प्लेयर। सो आर्चरी के लिए लाइव तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि मेरा जो चैनल बेज है वो खाली बैडमिंटन का है, तो आ, मैं बैडमिंटन से रिलेटेड कंटेंट डालता हूँ। तो यहाँ सेकंड सेट चालू हो गया, एक और यहाँ डायरेक्टली pv sindhu क्रॉस को ड्रॉप मारी है, फास्ट ड्रॉप, और यहाँ चेंग नांग यू असफल रही उसे उठाने के लिए। तो इंडिया का यहाँ एक और पॉइंट बढ़ता हुआ 1, चेंग नांग यू 0। फिर से यहाँ pv sindhu यहाँ सर्व करते हुए और यहाँ ओवर हेड ड्रॉप मार दिया, स्ट्रेट ड्रॉप। ओह, यहाँ पावरफुल स्मैश मारा था क्रॉस कोर्ट pv sindhu जी ने और शटल में पड़ के अपोनेंट के कोर्ट में गिर गई शटल। तो यहाँ pv sindhu जी को पॉइंट मिल गया, उनका पॉइंट हो गया टू, Cheung Ngan Yi का हो गया ज़ीरो। और यहाँ ओवर हेड क्रॉस कोर्ट टॉस मारा है और वो pv sindhu के द्वारा, और वो शटल आई थिंक बाहर हो गई है। तो यहाँ एक पॉइंट हांगकांग को मिलता हुआ, उनका पॉइंट हो गया वन और pv sindhu का पॉइंट हो गया है टू। तो राउंड सिक्सटीन में फिर से आई थिंक वो ड्रॉ निकलेगा या कैसे होता है वो पता, अभी पता नहीं है। देखते हैं कि ये मैच जीत जाती है तो फिर राउंड ऑफ सिक्सटीन में पहुंच जाएगी pv sindhu. यहाँ एक और मिस्टेक, Cheung Ngan Yi नेट में ड्रिबल कर रही थी लेकिन उनसे मिस्टेक हो गया है। यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया फोर, हांगकांग का वन। pv sindhu फिर से लो सर्व करते हुए लिफ्ट कर दिया है Cheung Ngan Yi, क्रॉस को ड्रॉप मारा है और वहाँ से फिर कीप करा है और बहुत ही अच्छा पावरफुल स्मैश pv sindhu के द्वारा फिर से लिफ्ट कर दिया Cheung Ngan Yi. और फिर बहुत ही अच्छा डिफेंस करी थी यहाँ Cheung Ngan Yi और शटल pv sindhu ने टॉस मारा और शटल कोर्ट के बाहर हो गई और इंडिया का हांगकांग का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, हांगकांग का पॉइंट हो गया है टू, इंडिया का हो गया है फोर। देखते हैं Cheung Ngan Yi रेडी है सर्व करने के लिए, देखते हैं कैसी सर्व करती है वो। आई थिंक हाई सर्व करेंगी और इन्होंने हाई सर्व कर दिया pv sindhu को। pv sindhu ने स्ट्रेट बहुत ही ज़्यादा पावरफुल स्मैश Cheung Ngan Yi के बैक हैंड साइड मारा और वो असफल रही उठाने के लिए, शटल बाहर हो गई जब वो उठाई थी तो। और बहुत ही अच्छा पावरफुल स्मैश pv sindhu के द्वारा फाइव हो गया और Cheung Ngan Yi का हो गया टू। फिर से क्रॉस कोर्ट स्मैश मारा है pv sindhu के द्वारा और यहाँ Cheung Ngan Yi लिफ्ट कर दिया है और शटल बाहर हो गई है। इंडिया का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया सिक्स, Cheung Ngan Yi का हो गया है टू। सो गाइज हम टू थर्टी को एक और ला, लाइव स्ट्रीम करेंगे। साई प्रणीत का मैच है नीदरलैंड प्लेयर के साथ।
और यहाँ बहुत ही अच्छा ओवरहेड स्ट्रेट स्मैश बहुत ही अच्छा मार रही है। जब भी मारी है मैक्सिमम एटी परसेंट टाइम उनका ये पॉइंट में कन्वर्ट हुआ है चेंग नांग यू की तरफ से। फिर से चेंग नांग यू रेडी है सर्व करने के लिए और उन्होंने लो सर्व किया है। देखते pv sindhu ने नेट रखा है, उसके बाद उनको लिफ्ट मिला और उन्होंने स्ट्रेट टॉस मारा है और स्ट्रेट टॉस वो आउट हो गया है। तो यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग की प्लेयर का बढ़ता हुआ, उनका हो गया फोर, इंडिया का हो गया सिक्स। I think शायद ड्रिफ्ट के कारण भी बार बार बहुत आउट जा रही है शटल, वो भी टॉसेज में, तो I think drift के कारण भी हो सकता है। और नेट पे नेट खेले दोनों प्लेयर और बहुत ही इस बार ओ बहुत ही सोच समझ के चेंग नांग यू खेल रही है। एक और पॉइंट यहाँ बढ़ता हुआ हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर का हो गया है फाइव, इंडिया का हो गया सिक्स। काफ़ी सेफ खेल रही है इस बार, जैसे कि हम देख सकते हैं हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर। यहाँ हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर सर्व करते हुए फिर से उन्होंने लो सर्व किया है और यहाँ एक और ओवरहेड स्ट्रेट ड्रॉप मार रही थी, जो ड्रॉप में बहुत ही थोड़ा सा difficult as compare to other drop shot की बात करें तो ओवरहेड स्ट्रेट ड्रॉप। तो यहाँ उनसे मिस्टेक हो गया pv sindhu के द्वारा। यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग को मिलता हुआ, उनका पॉइंट हो गया सिक्स, इंडिया का हो गया सिक्स। तो इस बार काफ़ी सेफ खेल रही है, जैसे कि हम देख सकते हैं चेंग यांग यू. इस बार ज़्यादा इस बार रश में नहीं लग रही है, ज़्यादा इधर उधर शॉट नहीं मार रही है, नॉर्मल गेम खेल रही है चेंग नांग यू, देख रहे हैं हम। यहाँ एक और पॉइंट बढ़ता हुआ सेवन हो गया है हांगकांग की प्लेयर, इंडिया का हो गया है सिक्स। और ये बहुत ही अच्छा ओवरहेड स्मैश मारा है, बहुत ही जल्दी पोजीशन में आके स्मैश मारा चेंग नांग यू के बॉडी में और असफल रही चेंग नांग यू उठाने से। इंडिया का हो गया सेवन, चेंग नांग यू का हो गया सेवन। काफ़ी पावरफुल स्मैश मार रही है pv sindhu, जैसे कि हम देख सकते हैं। सचिन, आप मुझे बजट बता बजट बता दीजिए कि कितना है आपका, कितने तक का लेना है शू, मैं उसके हिसाब से आपको फिर शू बताऊंगा। आप या डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे शू दिया हूँ, उसमें से आपके बजट के हिसाब से आप ले सकते हो। यहाँ फिर से रैली, काफ़ी लंबी रैली चल रही है, फिर से काफ़ी सेव कर ली है चेंग नंग, यहाँ देख सकते हैं हम। और यहाँ क्रॉस को ड्रॉप मारा था pv sindhu ने और उसे रखा है चेंग नंग यू, और जो रखी वो काफ़ी ऊपर, और वहाँ आके pv sindhu ने टैप मार दिया। और वो उनको pv sindhu को देखते हैं यहाँ चैलेंज किया है हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर ने, देखते हैं आई थिंक शटल इन है और जस्ट लाइन में पड़ी इन है शटल। pv sindhu का यहाँ पॉइंट मिलता हुआ, दोनों प्लेयर का पॉइंट हो गया है एट ऑल।
तो यहाँ अभी pv sindhu को राउंड ऑफ सिक्सटीन में एक तो, तो तीन से चार चार मैच खेलना पड़ेगा आई थिंक तीन मैच खेलना पड़ेगा ब्रॉन्ज के लिए। अगर तीन मैच कंटिन्यू जीतती है तो ब्रॉन्ज तक का पहुंचने का चांस है, तीन से चार मैच। तो कितने तक का बजट है आपका योगांश? यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया है नाइन, हांगकांग का हो गया है एट। यहाँ से pv sindhu pv sindhu जी फिर से सर्व करते हुए, आई थिंक फिर से वो लो सर्व करेगी, रेडी है सर्व करने के लिए, लो सर्व इन्होंने किया है। फिर से यहाँ ड्रॉप मार दिया pv sindhu ने और फिर से एक और स्ट्रेट ड्रॉप, और ये बहुत ही अच्छा बैक हैंड मारा और काफ़ी अच्छा डिफेंस यहाँ pv sindhu का, स्मैश मारा था उन, और ये इन हो गया है, हल्का सा इन है, हल्का सा इन है यहाँ। बहुत ही अच्छा बैक हैंड स्ट्रेट मारा था और वहाँ से स्मैश मारा था Cheung Ngan Yi उस बैक हैंड को, और pv sindhu काफ़ी अच्छा डिफेंस करी थी, लेकिन यहाँ ड्रॉप रख दिया है, थोड़ा सा फ्लिक ड्रॉप टाइप का था। तो एक और पॉइंट यहाँ हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर का बढ़ता हुआ, उनका हो गया नाइन, इंडिया का हो गया नाइन। टेन थाउजेंड में बेस्ट Badminton Racket आप जेड स्ट्राइक ले सकते हो, ठीक है। अगर सिंगल्स के लिए तो जेड स्ट्राइक बहुत ही अच्छा रैकेट है, या एस्ट्रॉक नाइन्टी नाइन भी ले सकते हो। डबल्स की बात करो तो एस्ट्रॉक एटी एट एस या आर्क सेबर इलेवन। और यहाँ एंटिसिपेट थोड़ा सा कर रही थी Cheung Ngan Yi कि नेट पे आएगा, लेकिन वहाँ से pv sindhu ने बैक हैंड साइड पुश करा और वो बैक हैंड उनका नेट पे आया Cheung Ngan Yi का, और वहाँ से टैप मार दिया है pv sindhu ने। इन यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ टेन, हांगकांग नाइन। यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, लिफ्ट किया था बहुत ही हाई हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर ने, और pv sindhu ने उन्हें लगा कि शटल आउट है, लेकिन शटल अंदर गिर गई और यहाँ दोनों प्लेयर का टेन ऑल हो गया है। टू थाउजेंड में शू देखना है तो लीनिंग लीनिंग का अटैक प्रो टू बोलूँगा, या Yonex का टोक्यो करके एक बैडमिंटन शू आता है वो भी ले सकते हो। और यहाँ एक और मिस्टेक pv sindhu के द्वारा, इंडिया का पॉइंट हो गया है टेन, हांगकांग का हो गया इलेवन। फिर से एक मिनट का ब्रेक है, एक मिनट के ब्रेक में आपका कोई भी डाउट है तो आप मैं बता सकता हूँ।
टीवी में आप देख सकते हो, जैसे कि मैं बताया सोनी लीव ऐप में देख, सॉरी सोनी सिक्स में देख सकते हो, सोनी टेन वन, टेन टू, टेन थ्री में देख सकते हो। अगर मोबाइल में देखना चाहते हो तो सोनी लीव ऐप या जियो टीवी में देख सकते हो। pv sindhu ही शायद ये सेकंड सेट भी जीतना चाहिए उनको। पहले सेट से देखिए हम Cheung Ngan Yi तो काफ़ी आराम से खेल रही है, काफ़ी ज़्यादा नर्वस नहीं कर रही है और माने सेव रैलीज खेल रही है, ज़्यादा इधर उधर शॉट नहीं मारी, नॉर्मल रैली खेल रही है, सेव खेल रही है। तो पहले मैच से देखें तो Cheung Ngan Yi काफ़ी अच्छा खेल रही है और दोनों ही प्लेयर बहुत ही बढ़िया खेलते हुए। I think something Cheung Ngan Yi को बैक इशू होगा। और यहाँ Cheung Ngan Yi ने हाई टॉस मारा था और शटल बाहर हो गई है। दोनों पॉइंट का प्लेयर सेम है, इलेवन ऑल। और यहाँ बहुत ही अच्छा ओवरहेड स्ट्रेट स्मैश pv sindhu के द्वारा, काफ़ी पावरफुल स्मैश, असफल रही हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर उठाने से। तो इंडिया का एक और पॉइंट यहाँ बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया ट्वेल्व, हांगकांग इलेवन। काफ़ी अच्छी रैली चली यहाँ, दोनों का पॉइंट हो गया ट्वेल्व ऑल। हरीश कुमार, आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करें, डेफिनेटली मैं वो रिप्लाई करूँगा। और यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर का, काफ़ी फास्ट खेलने की कोशिश कर रही थी यहाँ pv sindhu, आगे जल्दी से रखनी, लेकिन शटल नेट पे ही फंस गया। और यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर को मिलता हुआ, हांगकांग का बैडमिंटन प्लेयर का पॉइंट हो गया थर्टीन, इंडिया का हो गया ट्वेल्व।
फिर से यहाँ हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर सर्व करते हुए देखते हैं, लो सर्व किया है उन्होंने, pv sindhu ने नेट क्रॉस कोर्ट कन्वर्ट कर दिया है। और यहाँ straight drop overhead overhead cross court drop PV Sindhu के द्वारा। और ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा थोड़े अनकंफर्टेबल पोजीशन में थी और वहाँ से क्रॉस कोर्ट स्मैश मारा है और उस समय भी अनकंफर्टेबल पोजीशन में थी आ, अपनी हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर। तो शटल उन्होंने जब ब्लॉक किया तो शटल बाहर हो गई। तो काफ़ी अच्छा यहाँ pv sindhu के द्वारा क्रॉस कोर्ट स्मैश देखने को मिला और यहाँ दोनों का प्लेयर का पॉइंट हो गया है thirteen all. PV Sindhu serve करते हुए हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर को यहाँ लिफ्ट कर दिया है pv sindhu ने और यहाँ काफ़ी अच्छा जंप स्मैश मार रही थी और शटल नेट पे ही फंस गई हांगकांग की प्लेयर द्वारा। और यहाँ एक और इंडिया का पॉइंट बढ़ता हुआ फोर्टीन, Cheung Ngan Yi का हो गया है थर्टीन। काफ़ी काफ़ी समझदारी से यहाँ हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर खेली है। यहाँ दोनों प्लेयर का पॉइंट हो गया फिफ्टीन, फोर्टीन ऑल। यहाँ लो सर्व करते हुए Cheung Ngan Yi straight drop मारा है pv sindhu ने, नेट पे आके लिफ्ट कर दिया, फिर से क्रॉस कोर्ट टॉस हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर तरह और down to the line smash PV Sindhu का काफ़ी बढ़िया स्मैश मारा है यहाँ pv sindhu ने, down to the line straight smash over overhead straight smash मारा है। यहाँ एक और पॉइंट इंडिया का बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया है फिफ्टीन, हांगकांग फोर्टीन। तो यहाँ pv sindhu सर्व करते हुए फिर से लो सर्व किया है, नेट में आके लिफ्ट कर दिया, काफ़ी अटैकिंग खेल रही है यहाँ pv sindhu जैसे कि हम देख सकते हैं। और यहाँ क्रॉस कोर्ट लिफ्ट कर दिया था, हाई लिफ्ट हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर के द्वारा, लेकिन शटल आउट हो गई है। यहाँ एक और पॉइंट pv sindhu का बढ़ता हुआ, pv sindhu का पॉइंट हो गया सिक्सटीन, हांगकांग का हो गया फोर्टीन। pv sindhu यहाँ फिर से सर्व करते हुए देखते हैं कैसा सर्व करती है। फिर से वो लो सर्व कर रही है, ये आई थिंक लो सर्व किया है उन्होंने और क्रॉस को ड्रॉप मारा है। ओह बहुत ही बहुत ही अच्छा क्रॉस को ड्रॉप मार के और फिर उनके फोर हैंड साइड रख दिया था और वहाँ असफल रही हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर उस शॉट को मारने के लिए। और इंडिया का यहाँ एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया सेवनटीन, Cheung Ngan Yi का हो गया फोर्टीन। इंडिया को बस चाहिए तीन पॉइंट, pv sindhu जी को चाहिए खाली तीन चार पॉइंट इस मैच को जीतने के लिए। अभी फाइनल नहीं है, फाइनल थर्टी ऑफ अगस्त या सॉरी एक अगस्त को होगा फाइनल।
क्रॉस को टॉस मार दिया pv sindhu ने, वहाँ से स्ट्रेट स्मैश हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर ने मारा है, फिर से लिफ्ट कर दिया pv sindhu ने और उसे क्रॉस को ड्रॉप मार रही थी हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर और शटल नेट पे ही फंस गई। यहाँ इंडिया का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, इंडिया का पॉइंट हो गया 18, हांगकांग का हो गया है 14। इंडिया को बस दो तीन पॉइंट और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए। काफ़ी अच्छा खेल रही है pv sindhu यहाँ और यहाँ सर्विस को थोड़ा सा ट्रिकी खेलने की कोशिश कर रही थी यहाँ हांगकांग की बैडमिंटन प्लेयर, लेकिन वो असफल रही, नेट पे ही शटल फंस गया। इंडिया का पॉइंट हो गया 19, हांगकांग 14। ओह, एक पॉइंट और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए यहाँ pv sindhu को। देखते हैं कि क्या होता है। ऑब्वियसली ये मैच यहाँ तक कि जीत जाएगी pv sindhu. यहाँ देखते सर्व करने के लिए रेडी, लो सर्व किया है pv sindhu को और हाई टॉस मार दिया pv sindhu ने। ओह, यहाँ थोड़ा सा हड़बड़ी कर दी, थोड़ा सा जल्दबाजी करने कर रही थी pv sindhu और शटल उन्होंने क्रॉस कोर्ट स्मैश मारा था और शटल बाहर हो गई। यहाँ हांगकांग का एक और पॉइंट बढ़ता हुआ, हांगकांग का पॉइंट हो गया 15, इंडिया का हो गया 20। एक पॉइंट और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए pv sindhu को। ऐसा कोई एज लिमिट नहीं है ओलंपिक को क्वालिफाई करने के लिए। आपका वर्ल्ड रैंक अगर सिंगल्स में टॉप 16 है तो आप क्वालिफाई करते हो और डबल्स में अगर टॉप 8 है तो आप एक कंट्री से क्वालिफाई करते हो। तो यहाँ एक और पॉइंट हांगकांग का बढ़ता हुआ, हांगकांग के प्लेयर सर्व करते हुए फिर से उन्होंने लो सर्व किया है, pv sindhu ने नेट रख दिया है। अरे बहुत ही अच्छा स्मैश मारा है क्रॉस कोर्ट pv sindhu के द्वारा और यहाँ ओ स्मैश पे स्मैश मारी और आके टैप मार दिया है नेट पे। काफ़ी है, बहुत ही बढ़िया खेली है यहाँ pv sindhu. इंडिया का पॉइंट हो गया है 21, 16 से ये मैच जीत गई है pv sindhu. काफ़ी अच्छा खेल रही थी, काफ़ी अच्छा पहला मैच खेली pv sindhu और दूसरा मैच भी बहुत ही अच्छे से खेल रही थी। बहुत ही सेकंड मैच में हांगकांग के बैडमिंटन प्लेयर थोड़ा पहले मैच से ज़्यादा अच्छा खेली, ज़्यादा सेफ खेली, लेकिन pv sindhu काफ़ी बेटर खेल रही थी यहाँ। तो इंडिया का पॉइंट हो गया, इंडिया ये मैच जीत गया 21-9, 21-16 से। काफ़ी अच्छा, काफ़ी फिट दिख रही है यहाँ pv sindhu जी, बहुत ही अच्छा मैच था यहाँ। तो गाइस हम ये लाइव स्ट्रीम 5 मिनट और करेंगे। आपको कोई भी डाउट है बैडमिंटन से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें। और सेवेंथ सीड है पीवी सॉरी सिक्स सीड है इस गेम में और सेवेंथ रैंक है pv sindhu का। स्नेहा प्रिया, हाँ वो थोड़ा गलती हो गया है, जो हमारे थंबनेल बनाते थे और मैं चेक करना भूल गया था और डायरेक्टली अपलोड कर दिया, तो यहाँ थोड़ा सा नाम में मिस्टेक हो गया है, हम उसे नेक्स्ट टाइम ठीक कर लेंगे।
तो हम सबके हम सब सबकी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन pv sindhu को, उनका सेकंड मैच था ये ओलंपिक का और उन्होंने ये जीत लिया है। जो लॉन्गेस्ट रैली इस मैच की तो 21 स्ट्रोक की थी। तो फाइनल वन ऑफ अगस्त में है, एक अगस्त को फाइनल है। pv sindhu का next match I think tomorrow कल ही होगा जहाँ तक है। तो pv sindhu का जो ग्रुप है उनका ग्रुप जे था, तो उन वो टॉप है अपने ग्रुप में, तो आ, वो क्वालिफाई कर ली है, ठीक है, राउंड ऑफ सिक्सटीन के लिए। देखते हैं कि क्या होता है। अब कल उनका मैच है। हम आज एक और लाइव स्ट्रीम करेंगे टू थर्टी को, साई प्रणीत जी का मैच है नीदरलैंड प्लेयर के साथ। तो गाइस चलिए आज हम आज का लाइव स्ट्रीम यहीं ख़त्म करते हैं, ठीक है। आज मैंने ये पहला सेशन था हमारा, सेकंड सेशन टू थर्टी को करेंगे साई प्रणीत के मैच के टाइम भी, तो उस समय भी हमारे साथ बने रहिए। तो आज अभी के लिए जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you everyone, thank you, bye.